यह अच्छार्ट ऐसे टॉपिक के वारे में डिसकुस करने जारा है जिसका नाम स्लोगिजम है और हर एक एक्जाम में यह आता है जैसे कि Commission morphine there real instant ये किसी स्टेट लब की एग्जाम में अगर आप जाते हैं तो इसे बहुत सारे लोग invented आता है बहुत सारे लोग एक णिसी हम नहीं गेंग करते हैं तो एक नय method के साथ हम लोग जो बच्चे हमारे पहले से पढ़े हुए हैं वो कहीं न कहीं इस method को थोड़ा बहुत जानते हैं बाकी सभी लोगों के लिए एक नय method होगा और इसको हम लोग discuss करके समझेंगे और देखेंगे कि 100 पर्षेट नंबर लोगिजम में कैसे पॉसिबल हो कैसे लाया जा सकता है चाहे उसका लेवल लो हो चाहे हाई हो चाहे किसी भी लेवल कोश्चन हो उसमें कोई भी परिसानी की बात नहीं होने वाले है चली आज सबसे पहले हम नोडिसकस करने जा रहा है सबसे पहले सब्सक्राइब का जो नम होगा फोनाम होगा सिंगल ड्यग्राम मै्ःवरीयू कि य जी कि बहुँकि य है गलत है शी तो जो जूंड्य मिधरी मैथस्टमीं आप द्रऊ कहते हैं कई सारे डाइग्राम को का से स्टेटमेंट किया जा சकता है आज इसी चीज को अम भूआ डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले सबसे पहले को न आहें Leo न टाहिए कथन के बारे में क्या होता है जो कथनी होती है यानि जो कहनी होती है या जो कहा जाता है उसी को हमें स्टेटमेंट को हमें साथ जो भी कहा गया है उसको हमें 100% मान करके चलाता है यानि उसके कोई डाउट नहीं हमें करना है कभी भी किसी तरह कसर नहीं करना है जो चीजे कही कही है जैसे कही है उसको हमें माल लेना है ठीक है फंटे Libra कैने का मतलब वो आपके नीजी जीवन से सही भी हो सकता है और नीजी जीवन से अलग हो सकता है उसका कोई विरोध नहीं है वो जो कहता है Take है लो कई जानवर है तोrans genial imaging Cristal yeah तो ठीन हिर्मन है उसमें अपने वह को सोचने वाली बात नहीं है अबतलब statement जो करता है उन हम set feast करने के डिल्फ दिया अफी तरीके से हम 100 percent सच मांद करके और और हम conclusion पर बिल्कुल स्टेटमेंट के एकॉर्डिंग सही है इसी चीज की पहचान करना ही स्वागिजम है और यही एक्जामनर का भी कहना है कि जो चीजे कही जाए यानि स्टेटमेंट के आधार पर आप कोई स्टेटमेंट की जो यही स्टेटमेंट में जो नौट यह सब्सब्स नहीं किये जाते हैं वह सब्स यहां निगेटिव जहां नहीं, no, not, यह सब सब जुड़ जाते हैं, वही स्टेटमेंट हमारे निगेटिव स्टेटमेंट हो जाते हैं, तो चलिए सबसे पहले पॉजिटिव और निगेटिव का छोटा सा डिफरेंस है, इस पर जादा डिसकस करने की ज़रूत नहीं है, हम बात करत होते हैं, पॉजिटिव स्टेटमेंट जो होते हैं, वह पॉजिटिव स्टेटमेंट कितरे तरह के होते हैं, तो पॉजिटिव स्टेटमेंट भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है, सम और एक होता है, और आपके बारे में कोई अगर अच्छी बाते बता रहा है, माले या पुरे अच्छे है, यानि आपको कोई बता रहा है, तो SUM पार्ट के बारे मा अच्छा रहाँ है, या All wy came हो. वह कुछ हिस्सों के बारे में अगर बताएगा तो वह सम का केस होगा और सभी हिस्सों के बारे में बताएगा तो वह आल का केस होगा इसी तरह से जब हम निगेटिव बात करते हैं तो निगेटिव स्टेटमेंट जो आते हैं निगेटिव स्टेटमेंट दो तरीके कि आते है एक no आता है और एक some not आता है no का मतलब होता है कि पूरी तरह से negative कर देना किसी चीज को पूरी तरह fully negative 100% उसमें negative ही है कोई positive sense के possibility ही खतम हो जाती है वो होता है हमारा no का case some not का case यह होता है कि some not में कुछ जगहों पे बुराईयां हमें नजार आई है यानि कुछ जगह ऐसे है जो negative sense पैदा कर रहे है तो उसके लिए हम जो use करते हैं वो करते हैं some not इस तरह से चार तरह के sort form में हम कर सकते हैं कि चार तरह के statement बनते हैं वो कौन-कौन से बनते हैं एक some का बनता है एक all का बनता है एक no का बनता है और एक some not का बनता है तो चलिए सबसे पहले इन चार के अलामा को पांचोई statement के बारे में आपको सोचना भी दूए यही चार statement आपको हमेशा मिलेंगे जहां भी मिलेंगे अगर कुछ अलग मिलता है तो उसके लिए परसार मत होई उसको हम discuss कर लेंगे वो होता नहीं है बट लिखने का तरीका अलग हो जाता है वोता बेसिकली चाड़ी है some, all, no, or some not चलिए सबसे पहले some, all, or no, or some not से किस तरह के statement generate किये जाते हैं तो उसको बारे में हम आगे देखते हैं चलिए जैसे some से अगर कोई statement आता है तो Lonnie thing में जो इंगे सभारी तो some ARB जुभर को आज बात किया रहा है तो यहां पे आ जो है वो किसी एक character के बारे में क्याय के मौता है और जो B है वो भी किसी एक character के बारे में बता रहा है A और B दो character का मतलब यहां पे है कि एक जगह पे आप देखते होंगे कि कूछ टेबल 6 है तो टेबल जो होGuya Eh और चेयर जो हो गया वह भी हो गया कुछ AC फैन है, तो AC जो होगया A हो ऑफैन जो गया, वह भी होगया यानि यह हं दो करेक्टर है उनका नीजी जीवन से कोई लेना देना नहीं है, वो एक करेक्टर A होगा और एक करेक्टर B होगा, उसका आपसी संबंद जैसा statement क्याएगा वैसा मानना है, नीजी जीवन में कैसा संबंद उससे कोई लेना देना नहीं होता है, तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे sum A.R.B सम A.R.B. के बाद अगला जो statement आल से बनेगा, वो कौन सा बनेगा, वो all A.R.B. full negative, 100% negative case जहां होता है, वो no A.R.B. का case होता है, sum A.R.B. का case जो होता है, कुछ A.R.B. यानि ये के कुछ हिस्से में ऐसी बात आई है, जो negative है, जिसकी अधार्थ उर्ता पता चला है, यानि 100% ये बात सता है कि sum A, यानि ये का कुछ हिस्सा कही ना कहीं negative है B से, तो ये हो गय sum A,R.B. आपको इसी चार form में statement मिलेंगे, चार form components होंगे, sum A,R.B., sum A,R.B., sum A,R.B. इसके अलावा कोई चार के अलावा पांच में के बारे में आपको सोचना भी नहीं है, और इनी चार के according आपका पूरा slogism खतम होने वाला है, पूरा slogism जो होगा है, इनी चार statement से खतम होता है, बाकि इसके कुछ बाहर सोचने की ज़रूरत नहीं है, इसी को बढ़िया से समझ देना है, आपको slogism की सारी problem दूर हो जाएगी, चलिए, आगे बढ़ते हैं हम लोग, जैसा कि हमने बोला single diagram method, single diagram method का मतलब यहां पे यह होता है, कि जो यह statement लिखे होते है, क्योंकि question दिए रहेंगे, अभी आगी question भी कराएंगे, तो जो question दिए रहेंगे, उस question में sum ARB, all ARB, no ARB, sum ARB, इस तरह के कुछ statement दिए रहेंगे, तो इस statement को हमें एक diagram में draw करना होता है, जिसका सिर्फ एक ही diagram हम बनाएंगे, दूसरा कोई diagram बनाने क्या सकता, हमें नहीं पड़ेगी जैसे कि अगर बात करें तो पहले वाले case में sum ARB का जो diagram आप देख रहे हैं, उसमें एक circle है, जिसके अंदर A लिखा हुआ है, यहाँ पे, यानि first वाला circle जो है, वो A को represent कर रहा है, और second वाला circle जो है, वो B को represent कर रहा है, चले, कोई बात नहीं, लेकिन एक चीज़ और रहा है, तो इस तरह से जो कुछ हिस्सा आप दिखा रहा है, जो group watch से आप देख रहे हैं, यह चीज इसको आप कह सकते हैं, तो यह sum ARB, यानि एक-एक कुछ हिस्सा भी है, इसके बारे में यह बता रहा है, इस तरह से यह diagram represent कर रहा है, sum ARB की condition, बात समय में आगे, चले, थो पर एक बड़ा सरकल बना है, जो यह छोटा वाला सरकल बना है, एक्च्वल में A का सरकल है, और जो B बड़ा वाला सरकल है, बी का सरकल है, इसमें आप एक चीज देख रहे होंगे, कि A का जो सरकल है, वो B के सरकल के अंदर बना है, यह इसलिए बना गया कि पूरा A B में है, तो जो पूरा A होगा वो B के अंदर ही होगा, जैसे पूरा आप कह सकते हैं, कि पूरा उत्तर परदेश आपके भारत है तो उसी तरह से बी के अंदर यह आएगा बात समझ में आगे चलिए आगे बढ़ते हैं निगेटिव कंडिशन को लेकर के निगेटिव कंडिशन भी बहुँ सिंपल हो इसके डाइगर आप जारा सिंपल होते हैं जैसे कि अगर देख रहे हैं नो या या कम बना चुछ लोग इसको भी को यह तो यकीन मानिए इस बात में बिल्कुल सचाई नहीं और इसको कभी आपने वह भी बोलेंगे दो अलग सरकल सिर्फ आपको रिपरेजícia कर रहा है नो कि अपने आधोनों के बीच के किसी रीलेस्जन को रिपरेजेट्ट Talent तो जब तक इसमें कोई negative condition negative condition यानि कि जो हम diagram देखना गभा देख रही हैं दूसरे डाइग्राम में एक लाइन कीच गई है और दोनों में क्रॉस लगाए गया है यानि यह बता रहा है यह लाइन बता रही है कि नहीं कह सकते हैं तो उसी तरह से a और b दोनों एक्यूसर से अध्यान है यहां पे कुछ कहाने जा सकता बट यहां पे जब no a or b का diagram यह मांगेगा या बनाना पड़ेगा आपको तो इस तरह से बनाएंगे कि a का diagram b का diagram और इन दोनों के बीच में एक restriction लगा दिया जाए तो अब यह अंजान नहीं रहा गया अब यह पता चल गया कि इनके बीच में negative condition चल रही है तो बात हमारी समझ गया होंगे आप लोग क्या कहना चाहते हैं तो इस तरह से हो गया no a or b को कैसे represent किया जाएगा दोनों difference याद रखेगा का यहीं गल्दी नह पांचो कोश्चन होंगे चाहे कोश्चन आप के आते हैं बैंकिंग में सबसे ज्यादा पांच कोश्चन आते हैं तो उन लोगों के लिए दो मिनट मैक्सिमम लगेगा इसको solve करने में लेकिन इसको पहले समझ ना पड़ेगा इस पर practice हो जाहिए आपका diagram गलत नहीं जो diagram ग क्यों है जिसको समझे गा वो एका ही हिस्सा है लेकिन फो छोटे सर्कल के अंदर हमने कुछ रिखा नहीं है हमने यह बताया आपको की एका जो छोटा सा हिस्सा है यानि कुछ ए उसको हम कह सकते हैं सम पूरा यह तो वह नहीं उसको हम कहेंगे सम नॉट भी यानि बी से लेकिन आप इस में हमेशा यही डाइग्राम यूज करेंगे, इसके अलाबा कोई डाइग्राम और गूरूस आप नहीं करेंगे, चाहे करते होंगे, तो उसको भूल लेए, उससे कोई मतलब नहीं है आपको, अगर इसको समझना है, तो यहाँ पे आपको यही डाइग्राम लेकर के फॉलो करना है, सबसे बेस डाइग्राम यही होता है, समनाट का, चले, तो सबसे पहले हम लोगों ने समझा, स्टेटमेंट क्या होते हैं, स्टेटमेंट दो तरीके क्यों होते हैं, एक पॉस्टी होता है, एक निगेटिव होता है, पॉस्टी में भी दो कंडिसन होती है, वो किस तरह से डाइग्राम बनते हैं ये चीज़ें आप देख लिए तो कहीं नहीं आपके माइंड में एक चीज तो चले लगी है कि जो इस स्टेटमेंट आएंगे उनके डाइग्राम को ऐसे ड्रॉक किया जाएगा हमने बार-बार बताया आपको कि इस मैथड में डाइग्राम भी सबसे मेर है तो हम एक बार और चलेंगे कुछ ऐसी कंडिशन को लेकर के जहां डाइग्राम में लोगों को परिसानी होती है तो सभी कुछ इंपोर्टेंट डाइग्राम को हम डिस्कॉस करेंगे और पर इंपो कुछ कंडिशन है यहां पर जो की टोटल सेवन कंडिशन है हमें लगता है कि यह सेवन कंडिशन आपको सफिसियेट है अगर इतना कंडिशन आप समझ जाते हैं तो जैसे अब पहले वाले कंडिशन में आते हैं पहला सबसे सिंपल कंडिशन समयार्भी और समभी यहां पर जो इनिसियल इस्ट्टिटंट होगा जो डार पो आइब आई समझेगा या पहले से स्टिभा को पड़ा है उस के लिए हम बता दे हुँ जो डार जाए चल बनाता है अलग से सम बद्म आर सी बनाता तो यह तो महानमुर्गता है यह कभी नहीं करनी हैं बना कि दीटमेंट को सब्सक्रातों को बना करना है तो सब्सक्राइब्स तोर्म अब सब्सक्राइग्राइंगे इस फॉलो। फॉलो। pasegy A, B, के बाद जब बोलागे हैं Sum B, C, तो वो क्या करेंगे B का कुछ हिसा C में दीखा देंगे, बहुत अच्छे, ऐसे आगर आप बनाते हैं, तो बिल्कुल सही बनाते हैं, लेकिं यहां भी अभी मतलेद है, और वो होना में चाहिए, और वो क्या है, ये लोग कहेंगे कि Sum A, अब उन्होंने यह बना दिया तो गलक कों है कौन सभी है यहां यह वाला डाइग्राम भी साइए और यह वाला टाइग्राब है लेकिन आपको बता दें कि जो मैंठड आप लगाने जा रहे है इसमें आपको हमेशा यह वाला डाइग्राम फॉलो करना है और यह वाला डाइग्राम फॉलो नहीं करना है यह पॉसिबल डाइग्राम कहा जाएगा बट यह पॉर्फेक्ट डाइग्राम नहीं माना जाएगा अब कुछ वो केंग कैसे सरपता चलेगा कि कौन सा डाइग्राम में फॉलो करना यह तो बड़ा कंफिजन होगा कोई कंफिजन नहीं है जितना स्टेटमेंट में कहा जाए उतना ही हमारा डाइग्राम में भी दिखना चाहिए बात याद रखेगा बातों में ही पूरा रूल ह तो जो statement में कहा जाए वही हमारा diagram में भी दिखना चाहिए कोई भी diagram डुबारा ड्रह नहीं होगा, कोई भी diagram दुबारा ड्रॉ नहीं होगा चलिया आप हम प्रूब कर लेते हैं अपनी बतो को यह भी diagram डूर बार बनाए तो यह से गलत हो गया हमने कहा जितना diagram बिल्कुल नहीं माना जाता है लेकिन यहाँ पे आपने इस statement के अंदर समयार C की possibility दिखा दी, जो कि statement में कहा नहीं गया है, कि समयार C दिखाना है कि नहीं दिखाना है, आपको कुछ कहा नहीं गया है, तो आप कुछ भी कर सकते हैं, जब कुछ नहीं कहा गया है, तो आप क्या करेंगे, कि उसके बारे में कोई guideline नहीं है तो आप कुछ भी करें लेकिन यहां पर जब नहीं कहा गया है तो हम नहीं बनाएंगे हम अच्छे बच्चो वाला काम करेंगे जो कहा गया है उची इतना कहा गया हम उतना ही करेंगे उससे ज्यादा खाने हम दिखाने की व् pytold करेंगे यानि उसने वहीं है तो ऑंसे का दिखा दिखा यान्हें नहीं करण के दिखा लोग आगय वाला ये वाला तो बोला नहीं है यानि क्या निधिक्सित्राइड में गया है । से अगर चलेंगे तब जाकर के single diagram का है single diagram में हम उतना ही diagram में दिखाते हैं जितना statement में कहा जाए उससे ना ज्यादा दिखाते हैं ना उससे कम दिखाते हैं बात समझ में आ गई clear दे सबी लोगों चलिए अगले वाले में थोड़ा बहुत confusion होगा अगले वाले में clear करते हो तो अगर देखा रहे तो आपने जो diagram बनाया वह कैसे बनाया एक पहले ही अभी अभी डिसकस किया अगर पिछली स्लाइड ना तो आले आर भी आपने डिसकस कर लिया अब पिछला यहां पर जो सीख आपको में पहले वाले में जो सीख में लोगों में क्या कि एक हिस्सा करेंगे लेकिन जो कवर करना पड़ेगा सा इसा अभी का लिए करके सीख को ड्रॉ कर देंगे यानि संबी अर्सी बन गया तो यहां पर देखे जो स्टेट्मेंट में कहा कि हमने आले लिया ली दिखा है उस ने कहा संबी अर्सी अमनें संबी रसी उस्ने और चीका रही नि करेंगें लेकिन आपको थोड़ी गलतियां करेंगे तो हमेशा याद रहती है गलती हों से इंसान सीखता है तो बात करतें आ सीर बनाने के चक्र और आपको समझ रहा है कि यह गलत है क्यों गलत है बताने ज़रुद तो है क्योंकि आपको पड़ते भी नहीं है उसकी वज़द से भी गलतियां और जब गलतियां हो जाती है तो फिर आते हैं कहते हैं सब्सक्राइब नहीं हो पाएं तो यह बात है स्लोग इज़र मारा गलत हो जा रहा है तो क्यों गलत हो रहा है बत दिहां से पढ़े पहले इस ट्रेटमेंट क्या आल या बी और और आल सी या लिए यानि कि आप क्या बनाएंगे आल ए आर बी अब अंदर बनाएं रहा हों रहा है तो लिए आप लोगों झेब से शीता है अप्यत्त हीरों सोचते लें तब तक हम एक तीसरा ह्टा राणाते हैं फिर आप हम बनाते हैं all a rd और all c rd, all c rd के लिए हम c को यहाँ ड्रॉव करते हैं, बात समझ में आ गई होगी, यहीं पर होगी, जब आप यह वाड़ा गिराम बना तो फिर वही possibility वाला case में चले गा है, possibility वाल यानि all a rd, तो पूरा a तो b में दिखा सकते हैं, पूरा a भी आपने c में दिखा दिया, जो कि इस पूरे statement में all a rd का नाम नहीं दिया गया है, बात समझ में है, यानि कि हमको क्या करना था यहाँ पे, यहाँ पे यह करना था कि all a rd दिखाना था, जो कि हम इसमें दिखा रह लखनम और इलहबाद को आपस में ना लिखा देगे लग अलग अलग जगा पे हैं लेकिन है उत्तर पर इसमें तो यह चोटी चोटी जो गलतीयां है डाइग्राम की यह गलतीयां आपसे नहीं तो फिर आप Perfect हो जाएंगे उपने इस टॉपिकें even possible हमें नहीं सोचना है हमें सिर्फ और सिर्फ एक डाइग्राम लेकर चलंगा होगा वहीं शीटर recipes अनुट हिए मुट करना हूं गुझा जितना में कहा जा जाए उतना ही हमें पाथ सबस्क依 में आई हो क्योंकि यह सब कुछ न कुछ हर एक स्टेटमेंट हर एक डाइग्राम आपको कुछ न कुछ सीखा है और सातों डाइग्राम सीखने के पाद आप पर्फेक्ट लिए अभी तीन आपना सीखा चौते ग्याते हैं कि आप लोगमें अब तक ट्राइ कर लिया होगाมहको लगता है है और ट्राइ क्यों पर आधे हैं पफिछले यश्में और ट्रइव चौत आद के समस्या आधे क्या क्योंकि आल बी आर्सी को हम अलग दिखाने सकते हैं और अल बी आर्सी अगर दिखाते हैं तो एक अभी हिस्सा हमें सी में दिखाना पड़ गाएगा थो अब आप कि आप कि अब पारो में जली तो इस ड्रम को यहां पर आपलो नहीं देख पार हंगे तो इस ड्रम को हम यह रॉकिष्ष कर दोटे हैं तो इस वाले डाइग्राम को फिर से दिखाते हैं, तो sum ARB all BRC का डाइग्राम कैसे आप लिखाएंगे, sum ARB all BRC का डाइग्राम आपने sum ARB बनाया होगा और sum ARB बनाने के साथ ही आपको problem generate हो, अब all BRC बनाना है तो कुछ लोगोंने B के अंदर C को बना दिया होगा, सोचा होगा कुछ बढ़ बढ़ है, चाहे कुछ ऐसा कुछ अपना दियना को लगा है, लेकिन वह भी गलत है, देखे, बात से पलटना नहीं हमको, जो हुनने कहा है उसको लेकर के चलना है, यानि जितना इस statement कर रहा है, उतना ही बनाना है, और उससे ज्यादा नहीं बनाना है, यह A वाला हिस्सा भी तो C में चला गया, आपने तो B को C सिर्फ लिखा है, कि पूरा B C में जाएगा, और यहाँ पे तो A भी C में चला गया, यह तो statement में कहां नहीं गया, यह तो लागू होना नहीं चाहिए था, तो अब आप ज़रा साब फिर से पढ़िए, और पढ़ कर दे गया, कि Sum A, B, यानि A already B का हिस्सा हो चुका है, कैसे, अब समझे फिर से, यहीं पी आपको प्रावलम हो सकती हो, होने नहीं देंगे, Sum A, B, तो जब Sum A, B बोला गया, तो यानि कि, इस statement का मतलब भी तो कुछ होना चाहिए, Sum A, B का मतलब Sum A, B, यानि A का ये वाला हिस्सा आपने B में दीखा दिया, तो यानि B यहां से लेकर के यहां तक हो गया, और जिस A को आप C में देख रहे हैं, वो actual में A, B है, और वो B का भी इस्सा हो चुका है, तो यानि अगर statement ने बोल दिया कि सभी B, C हैं, तो सभी B, C हैं, अगर करता है, सभी भारतियों को ये काम कर हो चाहिए, वो बाहर से आगर के नागरिक बने हो, लेकिन अगर वो इंडियन है, तो इंडियन को काम करना पड़ेगा, यानि जो पहले से B है, वो तो रहेगा, और A जो B बना है, वो भी तो B का ही पार्ट हो जाएगा, लेकिन आप समझिए, यहां पर डिफिरेंस आपका स समझ में आ गया होगा, A का ये वाला हिस्सा है, इधर वाला हिस्सा जो है, ये B का हिस्सा नहीं है, तो इसको हम C में नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन A का वो हिस्सा जो B में जा चुका है, उसको हम C में दिखा सकते हैं, यानि हम ये कह सकते हैं, अगर पूरा B C में जाएगा, त तो वह अपने साथ जो दूसरे डाइग्राम को कंटेंड करता है या शेर करते हैं जो उनको उनको भी ले करके जाता है लेकिन उतना ही ले करके जाएगा जितना वो कंटेंड करता है यानि कि एक जितना हिस्सा यह कंटेंड कर रहा है यहां पे वही हिस्सा सी में ले करके आपको हमेसा इस तरह से लेगए चलना चलिए आगे चलते हैं और अर्ब और इस तो पूरा यह भी होगा और पूरा भी आपको क्या बनाना है कि आप ऐसे सोचिए वह में नाना बारत में तो पूरा भारत में नहीं को कुछ लोगो को समस्य होतі हैं। हाला कि ये केस थोड़ा कम पूछा जाता है बट जानना जरू भी हम लोगों के लिए क्योंकि एक नंबर की बात पर करता है पूस दिया तो आप बापिस चले आंगे कोई हाइदा नहीं है चले देखते हैं कैसे यह बनेगा अब देखिए इसमें आप बनाते हैं जैसे ही आल एट आज यह बनाया तो अगला श्टेटमेंट था अब लोग परिसानी कि जब यह बन चुका तो आल बी आरे कैसे बनेगा यानि एक अंदर दूसरा भी थोड़ी नाम बना सकते हैं आपने इन दो कंडिशन की बात हो रही है, तो ये दोनों कंडिशन अलग-अलग दिख रहा है, लेकिन ये एक में कैसे आएंगे, तो इनको एक में लाने का काम ज़रा सूचिए, अगर हम A का हिस्सा और उसी के साथ साथ, उसी के ओपर, हम B का हिस्सा बना दें, यानि A is equal to B कर दिया बस समझ गया, A is equal to B, यानि A जितना बड़ा है, उसमा ही बड़ा B को गना दिया रहा है, यानि कि A बड़ाबर B का मतलब हो गया,ươngitaire E equal to B बस समाज मैं अगया तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि पूरा A B में है और यह भी बाहर जब वो all का statement आए तो उसका subject predicate पलट जाए यानि interchange हो जाए यानि यहाँ all a r b है तो यहाँ all b r a हो जाए बस a और b की position change हुई है बाकी statement all का और सब कुछ हुई है तो अगर ऐसी situation आपको दिखती है कहीं तो वहाँ पर diagram यही बनेगा बाकी कोई diagram नहीं बन सकता है इसी को करते हैं जो आप लोग पढते हैं कि ऑवल लाइप ही लोग को छिब लाश्ट डाइग्राम फी अर्व इसके लिए क्या करना है यह देए ओर सब्सक्राइब कर दोद्सक्राम को काफी हद तक पूछा है, मतलब कभी ज्यादा पूछा है, कई बार आप जब ट्रैक्टिस रेट उठाएंगे, कभी आप देखे होंगे, तो आपको यार आ जाएगा, यह डाइराम अक्सर पूछता रहता है, तो यह डाइराम क्या है, जारा समझिएगा, आपको आसानी से देखे, चलिए इसके बारे में बात करते हैं, आल आएर बी, आल आएर बी, तो आपको कैसे बनाना है, यह एका हिस्सा होगा, और इसके कहने का मतलब देखे, इस दोनों में common है, क्या ए भी common, इसमें भी है, आल ए आर बी, यानि पूरा यह क्या है, बी है, औ आप पूरा ए क्या है, सी है, तो भईया, जब डी का आप डाइगे आप डाइग्राम बना रही है, तो उसके ंदर पूरा यह आजाना चाहिए, यह है, ठीक है, तो आयर बी, और आल ए आर र सी जब बनाएंगे, तो आपको सी का डाइग्राम, अब देखे सी का डाइग्रा आपस में एक दूसरे को क्रॉस करेंगे एक दूसरे को क्रॉस करेंगे है जादा नहीं थोरा साओए करेंगे ओ जो उसके संप यानी टो यह का इसे है और페 एक हिस्पॉइश्से तो उसी तरह से यानि यह situation ऐसे बनती है कि अगर कोई दो हिस्से आपस में एक दूसरे को correlate करते हैं तो एक दूसरे को share करते हैं तो उसमें कुछ हिस्सा जो होगा वो दोनों का common हिस्सा हो जाएंगा अब उतने के बीच में यानि इस जो हिसाप दिख रहा है इसमें इतने के बीच में अगर कोई चीज आती है तो वो किसकी होगी वो B की भी होगी और कितना पूरा-पूरा भी का होगा पूरा पूरा इसमें तो यानि दो जो भी डाउट होगा कि आप कमेंट कर सकते हैं उसको क्लेर कर दिया जाएगा आपका दॉट चलिए तो यह डाइगराम आपको सबसे बड़ी बात थी यहां पर डाइगराम को डिसकस करने के बाद काफी हत्तक समझ गया होंगे कि डाइगराम कैसे बनाने क्या करने हैं आगे जो question करेंगे तो आपको single diagram मनाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए ठीक है अब हम लोगों ने statement discuss किया statement के type discuss किये statement के सारे type को discuss करने के बाद उनके diagram को भी discuss कर लिया कहीं न कहीं हम 50% यानि ready है question को solve करने के लिए question के बस rule हमको समझने है जैसे ही आपको rule समझ में आगया आप समझे कि परंगत हो जाएंगे पूरी तरह से slogism ठीक है तो आए सबसे पहले हम लोग अब question पर ही चलते हैं अब हम लोगों का यह overall जो session था इसके बारे में जो हम बता रहे थे slogism के बारे में यह सब आप लोगों को बता दिये हैं इसको पढ़िया से question आते हैं तो आप सही और गलत में answer तो देते हैं लेकिन सही यानिकी true और गलत यानिकी false लेकिन statement में जो question जब आप read करेंगे उनकी instruction तो यह कूश्टे है कि कौन-कौन सा conclusion conclusion यानि कि niscus, यह होता है, niscus ठीक है, तो यह जो niscus होते है, वो niscus कौन-कौन से niscus आपके statement को follow कर रहा है और कौन-कौन से statement आपके niscus humor नहीं कर रहा है, तो true का मतलब होता है, यहान जब भी hap true बोलेगे या सहीं बोलेगे तो उसका मतलब आप समझेगा follow the statement यानि वह फॉलो कर रहा है और जब आपको फॉल्स बोलेंगे तो आप समझ जाहिएगा कि वहाँ पे पर डाज़ नॉट फॉलो यानि फॉलो बात क्लियर होगी सब को छोड़ी सी बाती है चले स्टेटमेंट पर आते हैं स्टेटमेंट क्या है तो इस स्टेटमेंट है सम अब इस डाज़ा देखिए सम स्टेटमेंट है हो सकते हैं च्यों गलत हो सकते हैं कोई दो सरियल हो सकते हैं या इस तो इसमें से एक सही होगा सोटे है यहां पर सबसे estar between में यहां पर चीज यह यहां पर यहां तो कंक्लूजन सम से है यह को तो सब तरीके सही हैं लेकिन आज हम लोग सिर्फ एक लाइन याद रखेंगे एक बात याद रखेंगे और अगर स्लोगिजम में पॉजिट्व ने चरका है तो उसे सॉल्व करने के लिए सिर्फ एक लाइन ही काफी होगी दूसरी लाइन आपको याद करने कभी देवर्ट नहीं पुदेगी वो लाइन क्या है कि कंक्लूजन में जो चीज लिखा गया है वो सीधे सीधे आप स्टेटमेंट में देखिए किसमें देखेंगे स्टेटमेंट के डाइग्राम में देखिए और जो चीज आपको डाइग्राम में दिख रही है सिर्फ उसी चीज को सही करना है जो चीज आपके स्टेटमेंट में नहीं दिख रही है उसको सही नहीं करना है यानि अगर मतलब होता है कुछ स्साइज स कुछ हिस्सा आपको वे देख रहा है दिख रहा है तो यह सबको दिख रहा होगा सवा से कम्हिके यह के weapon में जो दिख रहा है वही सही है जो दिख रहा है वही सही है मात्र वही सही है बाकी के बारे में तो कुछ सही बोलना ही नहीं है चलिए फिर से आगे बढ़ते हैं अगले वाले में देखते हैं सम बी आरे दिख रहा है हां तो बी का भी कुछ हिस्सा सी में दिख रहा है दिखा अगर दिख रहा है तो बिल्कुल सही कर दीजिए, परिशान होनी ज़रुरत नहीं, दिख रहा है तो सही करिए, उसमें थोड़ा सा भी हो नहीं है, सही करिए, आपको दिख रहा है यानि पूरा ए आपको B में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है कि अगर नहीं दिख रहा है तो उसमें कोई आपको पूरा C A में दिख रहा है पूरा C A में दिख रहा है C और A में बहुत दूरी अवाई अलग बात कर रहा है A का C से कोई डारेक्टर रिलेशन नहीं है एक दूसरे से यह दोनों अंजान नहीं है इंकको कोई लेना देना नहीं है दूसरे से तो इनके है इसे का कुछ हिस्सा तो फी में दिखा रहा है जो पर दोनों दिखें तो आउम सभी यह लाश्टेक रही है जाइए हूं को सियमान का था है ऑन् पिता ही बार च summer एक रही बात से और कोई डायरेक्ट रहे आतर्म आधा करें तो अब इसके बाद आपको चार आप्शन या पांच आपको दिये जाएंगे अलग से उसमें कहीं न कहीं एक आपका होगा जो आप्शन में लिखा होगा ओनली फॉर्स्ट एंड सेकेंड और चार आप्शन में से पांच आप्शन में से आप खोजिएगा किस आप्शन पर ये चीज लिखी है जिस आप्शन में ये चीज लिखी होगी उसको क्लिक कर दिजेगा क्योंकि आप पहला और दूसरा ये फॉलो कर रहा है बाकि फॉलो नहीं करते हैं बास समझ में आई सबको क्लियर है आगे बढ़ा जाए चलिए ये अगर आपको रूल समझ में आ गया होगा तो अगले कोश्चन में थोड़ा तेजी दिखाईएगा और बताईएगा कि आंसर क्या होगा हमें लगता है कि अगले कोश्चन में हमें बताने की देवलोत नहीं पड़ेगी आप खुद ही सौल कर लेंगे चलिए सौल करिए आपने डाइगरांग यह बनाया होगा और भी आप फिर लास्ट वोला डाइगरांग और अब यह आल यार भी यानि पूरा अब यह पूरा बी सी पूरा सी डाइगरांग बन गया अब एक बात बताईएगा आपको सम ए आडी सम ए आडी पहले कंक्लूजन में ही कुछ तो सम ए इया डी के बारे में बात करें तो एक घ्साडी में देख्त तु रहा है लेकिन पूरा दिक अब कुछ लोग कहेंगे 9 एक हिस्सा तो वी में देखना चाहिए रखते हैं अर बात एधी की हो रही है तो जब दो लोग बड़े लोग बात करते हैं तो छोटे लोग बीच में नहीं आते हैं तो यहां पर A और D की बात हो रही है, तो B और C को भूल जाओ, इसको इमिलेट करो, कोई मतलब नहीं है, A पूरा का पूरा D के अंदर दिख रहा है न, All A R D, तो पताए, All A R D में Sum A R D सही करेंगे, गलत करेंगे, तो याद रखना इसको सही करेंगे, अब समस्या कुछ लोग उस रिलेशन से Sum हमेशा निकलेगा, यानि Sum हमेसा करट होगा, अरे भाइट पूरा का पूरा A ही D का है, तो कुछ A किसी और का हो जाएगा, वो भी तो D का ही हिस्चा कहलेगा, तो बात समझने में, पूरा का पूरा गोरघपूर, अगर उत्तरब परदेश के अंदर है, तो यानि A अगर पूरा का पूरा D में जा रहा है, तो A के अंदर अगर थोड़ी सी चीज हम ले लेते हैं, यानि कुछ A की बात करते हैं, तो वो कुछ A भी D का ही हिस्सा होगा, इसको कहना बिल्कुल गलत नहीं है, आप गलत नहीं कह रहा हैं, बस यह है कि कुछ सच्चाई बता रहा है, पूरी सच्चाई आप नहीं बता रहा हैं, तो यह गलत नहीं होता है, आप यह कहते हैं कि A का कुछ इस्सा D में नहीं है, तब गलत हो जाते हैं, लेकिन अगर पूरा A, D बोलते हैं, तो भी आप सही हैं, बास समझें, जैसे आप यहाँ पे कहीं दिया होगा, हां देखे, यहाँ पे आल ए रिडि दिया तो भी सही और जहाँ आल होता है, वहाँ सम होता है, तो हमेशा याद रखेगा, वहाँ स्लॉर्गिजन में यह कंफ्रिजन अगर किसी को बनती है, तो आज याद कर लिजिएगा कि जहाँ आल का relation क्लियर है यानि जहाँ आल सही है वहाँzlich देफिनिटली सही है, उसको कोई गलत नहीं कर सकता है. जब पूरे बॉटल ही पानी से भरा हुआ है तो उस बॉटल का आधा हिस्सा भरा हुआ है पूरा हिस्सा भरा हुआ है बिना आधा भरे पूरा नहीं भर सकता है यानि बिना सम हुए कोई चीज आल नहीं हो सकती है बात समझे इस बात को तो जहां आल का relation होगा, वहाँ some का relation definitely होगा, उसमें कोई doubt नहीं रखना है, यह बात याद दो कोई doubt नहीं रखना है, हमेशा यही लेकर क्या पूछ आमना है? All में हमेशा some, कुछ बच्चे हमेशा इस बात का confusion रखते हैं कि All को some कैसे से बोला जा रहा है तो यहां होता है सम अटोमेटिक होता है कोई सोचने वाली बात नहीं है तो आप जहां भी आल दिखेंगे वहां सम जरूर सही करें के clear संद्रा को सही किया जागा या गलत किया जागा तो संजी इतना बड़ा डी है इस डी का कुछ ना कुछ कि पूज़ा टो सीने कवर किया है क्यों कि ये वही चाहशन में ये तो इस फोड़ा कम बी ने किया और उससे कम आधने कि silent सबसे कम जो कवर किए को कम और ज्यादा का कुछ इस में हैं है तो अगे के अंदर ही अगर आता है तो हम बेसक कहेंगे कि right D का कुछ हिस्सा A है तो sum DRA clear बात समझ में सबको तो sum DRA को clear कर देंगे सही है मतलब आइए अगले पे चलते हैं sum A R B बदाए sum A R B सही है या गलत है sum A R B सही है या गलत है चलिए समझ में आ गया होगा वही relation हाँ वही relation है कि पूरा A यह तो B में दीखी रहा है तो अगर पूरा दीख रहा है तो कुछ वाला बात सही होता है यानि जहां all सही होता है वहां sum सही होता है clear सभी लोग को अगले प्यांते हैं चौथा conclusion क्या है sum BRD sum BRD का मत्रब क्या होगा सही हो गलत समझ इससे समझाने ही ज्यूर्द नहीं बत समझ में आए यह अगर पूरा हिस्सा ड के अंगर दीख रहा है तो जाइट सी बात है बी का जो कुछ हिस्सा होग वहीट है वहां sum इसमें तो को हमेंड़ इस तरह के समझ में हो सकते हैं जब इस तरह का डाइगराम दीखे तो इस तरह के दिखते हैं तो या तो आउटर डाइग्राम से इनर डाइग्राम को कंपेर किया जाता है या इनर डाइग्राम से आउटर डाइग्राम को कंपेर किया जब बाहर से अंदर वाले डाइग्राम को कंपेर करेंगे तो बाहर के अंदर वाले डाइग्राम को जो बाहर वाला तो ब यानि कि यह जो केस है के अंदर हुगा यानि बताया आपको जहां जहां बने सम क्या सही होगा तो सम सही होगा यह बात समझनी है यहां पे कि सम का केस इस तरह के डाइग्राम में हमेशा सही होता है ठीक है यह थोड़ी सी सौट ट्रिक अगर कभी ऐसा दीखें तो आप लोग आगे बढ़ सकते हैं बाकी रूल कभी मत बुली रूल तो हमेशा लगीगा ठीक है डाइग्राम में जो चीज दिख रहा है तो हां सम भी आपको दिख रहा है क्यार्सी पूरा एससी में दिख रहा है और यह अग पूरा फूरे मेंनज सो कियो कि डीगे और देग्राम बड़ क अंदर है लेकिश्ट के अंदर नहीं है तो इस सिचुएशन में जब हम भी से यह को प्ड़ित करेंगे तो और नहीं कह सकते हैं और यहां पर यह वाला conclusion आपका गलत बहुत समझ में है अब देखा जाए 9 number 9 number क्या कर रहा है all c r a क्या पूरा c a में जा रहा है देखिए जाए तो c यहां यहां पर 8 9 10 यह तीन हो गलत है first अब जहां भी आपसान में first second हलाकी इतना बड़ा हमें दे दी है इतना आता नहीं है लेकिन आपको समझने के लिए तक यह कि statement से सारे condition आपको समझे आपको समझे यह वह तो पॉस्ट्री निचर में हमेसा याद रखिए क्या करना आपको पॉस्ट्यू नेचर में हमेसा यहीं करना आपको जो चीज़ दिखेगा वह सई है जो चीज नहीं सबी लोगों को आगे बढ़ते हैं तीसरे का तीसरा देखें तीसरा भी वही कंप्लूजन है पॉस्ट्यू नेचर का है अब बात यहां पर यह आ जाए कि statement और conclusion में statement आपके सामने है conclusion में पॉस्ट्यू नेचर का है हमें लगता है कि इसमें ज्यादा बताने की जिरूद नह अब देखिए यहां पर आपसे थोड़ा समझा दिया है क्या संसी आरी संसी आरी दे दिया जो कि यह statement अभी जो हमने डाइग्राम मना उससे रिलेट नहीं हो रहा है उससे रिलेट होने वाला कौँसा है लाश वाला है देखिए आल बी आर सी को बी से रिलेट करने लोग तो क्या करेंगे यहां पर आल बी आर से परवे डाइग्राम करेंगे फिक बनाना तो हमें सबका है लेकिशे करके हैं यहां पर इसको संजी टॉडश करके बना है क्या करै पंद सнопल आल बि से ऐड़ है संसी आरी हो चुका अब D और E का भी relation मिल लाई रहा है, तो सम CRE बन गए, सम CRE, और ये क्या है, तीसरा वाला, ये है RDR, तो RDR में क्या करेंगे, पूरे D को E के अंदर बन गया है, clear है सभी लोग को, तो चलिए ये हो गया हम लोग का डाइग्राम, अब डाइग्राम से conclusion निकालना हो, conclusion है positive, तो rule क्या है वही, rule यही है कि जो दिखेगा वही बिकेगा, यानि कि जो दिख रहा है, वो सही है और जो नहीं दिख रहा है, वो गलत है, तो चलिए उठाते हैं फिर से, सम डियार भी बोलिए दिखा रहा है कि नहीं दिखा नहीं दिखा गलत कर यह अग्जाम में भी इसी तरा करना है जहां कोई को जोट है यह बीगलत हो गया रॉचछ फिर करना है तो इसी किस दूद करना है किस तरह से प्रक्स करोंगे कि एपड़र करें तहुद है तो इस तरह से σταव्ण के और स्ट्र criticism करें आथ हो करें समझा कि इस लॉगज़म में इस statement क्या होते हैं इस statement से फिर हम कैसे diagram मनाते हैं one diagram method में आपने ये भी देखा कि किस तरह से positive conclusion को solve करते हैं अब जितने भी positive nature की conclusion को solve करें कभी आप गलत नहीं होंगे ठीक है negative condition और इसके साथ इसकी possibility अगले class में हम लो discuss करेंगे ठीक है चलिए कर दो